अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद इब्राहिम ज़िया और आप देख रहे हैं टुडे पाकिस्तान। नाज़रीन, आज हम मौजूद है MTI higher secondary school Mowach Goth Habri road Baldia में, जो एक प्रोग्राम रखा गया था बैठक के नाम से, बैठक से नाम से एक प्रोग्राम रखा गया था। यहाँ जितने ओल्ड और एक्स स्टूडेंट हैं जो इस इदारे से मैट्रिक करके वो गए हुए हैं और आज वो किस हालात में हैं, इस वक्त किस फील्ड में काम कर रहे हैं, आइए उनके ख़यालात जानते हैं।
वालेकुम सलाम।
सर, आपका नाम?
जी, मेरा नाम अमीर हमज़ा रेकी है।
अमीर हमज़ा साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। अमीर हमज़ा, आपको कैसा लग रहा है कि आज यहाँ आप मौजूद हैं और अपने पुराने वही डेस्कों पे आप बैठे हैं, वही पुराने आप दोस्तों से मिले हैं, मुलाकातें की हैं, और आपको कैसे महसूस हो रहा है, ज़रा आप बताइए।
भाई, बहुत इंतहाई खुशी और पुरमसरत लम्हात है। हमें ऐसा ही लग रहा है जैसे हम एक दफ़ा फिर अपनी क्लास में आए, वही माहौल, वही फीलिंग्स है। और हम जिस ज़माने में यहाँ आए थे, हम उस वक्त बिल्कुल कुछ भी नहीं थे, तो बहुत ही खुशी हुई। पुराने दोस्तों को से मिले, उनसे हाल हवाल हुई, बातचीत हुई। बहुत से ऐसे दोस्त थे जो बहुत अरसे बाद मिले, जैसे आप, तो इस वजह से तो हमें बड़ी बहुत खुशी है कि हम एक दफ़ा फिर आए, अपने साथियों से मिले, उस उदारे में वापस आए।
अच्छा, यहाँ और भी साथी मौजूद हैं जो इस वक्त बलूचिस्तान से आए हैं, हम उनसे भी उनके ख़यालात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम।
सर, अपना तारुफ़ कीजिएगा ज़रा।
मेरा नाम शबीर अहमद है, ज़िला खुज़दार तहसील वड से आ रहा हूँ ये प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। सर ने दावत दिया।
और यहाँ कब से आपने कब मैट्रिक किया यहाँ से, किस सन में किया?
मैंने मैट्रिक नहीं किया, मैं 2004 में चला गया, मैट्रिक कंप्लीट नहीं किया।
यहाँ से आप पढ़े हैं, तो आपको कैसा महसूस हो रहा है यहाँ पर आते हुए, आज कैसा लग रहा है?
हाँ, पढ़े 4 साल 5। बहुत अच्छा महसूस हो रहा है। सर साहब को बहुत बहुत शुक्रिया जिसने हमें बुलाया, यहाँ एक दावत का प्रोग्राम रखा, बहुत बहुत शुक्रिया।
और मैं एक बिस्मिल्लाह वेलफेयर के नाम से एक तंजीम चला रहे हैं, माशाल्लाह इसी इदारे से पढ़े हैं और बड़ा बेहतरीन काम कर रहे हैं। आइए उनके ख़यालात जानते हैं कि आपको यहाँ आकर कैसे लगा। अस्सलाम वालेकुम सर।
अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं?
सर, यहाँ कैसे आपको महसूस हो रहा है आते हुए?
अल्हम्दुलिल्लाह सर, बंदा अपने यानी कि पुरानी चीज़ों को कभी भूल नहीं सकता। मैंने जब सुना हमारे ग्रुप में ये बात चली कि भाई पुराने स्टूडेंट्स को बुलाया जा रहा है, तो मुझे बहुत खुशी हुई। और जब आके मैंने यहाँ पुराने लोगों को देखा, अपने स्टूडेंट्स को देखा, तो यानी कि स्टूडेंट जो पुराने आए हुए थे, अपने टीचर्स से मिले, उस्तादों से मिले हम, बड़ी खुशी हुई। इससे ज़्यादा हमारे लिए खुशी की कोई लम्हात नहीं है। अब हंसते मुस्कुराते चेहरे आपको यहाँ नज़र आ रहे होंगे। मैं इन सब अपने टीचरों का और दोस्तों का शुक्रगुजार हूँ जिन्होंने हमें इतना टाइम दिया। खुसूसन आपका भी बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार।
Thank you. के एक्स स्टूडेंट हैं शहादत अली साहब के आपको कैसा लग रहा है आज, कितने अरसे बाद यहाँ मौजूद आए, ज़रा आप हमारे ऑडियंस को बताइए।
अस्सलाम वालेकुम। तकरीबन 20 साल के बाद यहाँ हम वापस आए हैं और बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है कि तकरीबन तमाम स्टूडेंट्स आए हुए हैं जो हमसे थोड़े कुछ पहले थे, कुछ के बाद के। और अच्छी बात है कि हर साल इसी तरह इकट्ठे होते रहें और एक दूसरे से मिलते रहें तो एक दूसरे का हाल हवाल भी पता चलता रहेगा।
आज यहाँ डेस्कों पे बैठते हुए आपको क्या याद आया होगा?
और ये डेस्क तो थी भी मेरी ऑप्शन, पहले कुर्सियाँ लगाई गई थी तो हमने ये कुर्सियाँ हटवा के डेस्क की ख्वाहिश का इजहार किया था।
हज़रत शहादत अली साहब यहाँ के जो ना ब्रिलियंट स्टूडेंट रहे हैं और यहाँ किसी को पोजीशन लेने कभी छोड़ते नहीं, तो वो अपने हिस्से में लाया करते थे। तो आपने किन क्लासों में कौन सी पोजीशन ली है, ज़रा वो भी हमारी ऑडियंस को
मैंने सिंपली बस क्लास 1 से मैट्रिक तक हमेशा फर्स्ट पोजीशन ली है, कभी भी सेकंड नहीं आया।
बताएं। इदारे से जो ना मैट्रिक की है, ज़रा उनके भी ख़यालात जान लेंगे। कैसा महसूस हो रहा है आज यहाँ आते हुए?
माशाअल्लाह आज मदरसे में आके हमें अपनी तमाम वो पुरानी यादें ताज़ा हो गई है जो हम मदरसों में ख़ासकर शहरी और हॉस्टल वालों की तो बहुत लड़ाइयाँ होती थी, ग्रुप बने हुए होते थे और हमारी हर क्लास में ज़्यादातर शहरी और हॉस्टल में जो तालिब इल्म होते थे उनके मुकाबले हुआ करते थे, पोजीशन के हवाले से, खेल के हवाले से। और क्या नाम है, आज माशाअल्लाह तमाम दोस्तों को, पुराने यारों को देख के बहुत खुशी हो रही है। तकरीबन चेहरे सारे चेंज हो गए, सलमान साहब अभी तक नहीं बदले, बस पता नहीं क्या खाते हैं।
जैसे कि आप आज स्कूल की जो ओल्ड स्कूल की जो स्टूडेंट्स की जो मीटिंग थी, पार्टी थी एक बैठक के नाम से, तो इस वक्त हमारे दरमियान मौजूद हैं परवेज़ खसली साहब जो इसी मदरसे हाज़ा से वो भी पढ़कर गए हैं। तो इनके ख़यालात भी जानते हैं कि आज उन्हीं पुराने डेस्कों पे बैठकर आपको कैसा महसूस हुआ, पुराने उसी असातिज़ा से मिलकर और उन साथियों से जो 15-20 साल बाद वापस इसी यानी कि मदरसे हाज़ा में हाज़िर हुए हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
अस्सलाम।
सर कैसे महसूस है आज पुराने साथियों से आपकी मुलाकात हुई?
बहुत अच्छा लगा। तकरीबन कोई 20 साल के बाद आज मैं स्कूल में आया हूँ और पुराने डेस्कों में बैठा, पुरानी यादें और इसी पुरानी टीचर से मिला, बहुत अच्छा लगा क्योंकि ये इंसान को जो है पुरानी चीज़ों से मिलना, याद करना, वो हमेशा इंसान को ज़िंदगी जो है वो बड़ी होती है।
तो सबसे ज़्यादा आपके कौन से टीचर जो आपको याद आते हैं, जो उन्होंने आपको डांटा हो ज़्यादा, मारा हो, जिससे आप नाराज़ भी हो गए हो?
मुझे तो अल्हम्दुलिल्लाह, क्योंकि मैं पढ़ाई में इतना अच्छा नहीं था, लेकिन स्पोर्ट्स की वजह से अल्लाह का शुक्र अच्छा था, तो इसीलिए थोड़ा स्कूल में लाडला था। तो सलमान मिर्ज़ा से काफ़ी वो थे, काशिफ साहब थे, अम्मार साहब थे, सलमान साहब, सलीम साहब थे, हनीफ साहब थे। हनीफ साहब ने काफ़ी हम लोग को मारा है और सर्दियों में जो है वो डंडे काफ़ी खाए हैं।
हनीफ साहब के साथ, बाकी टीचरों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा रहा।
आज माशाअल्लाह आप कारोबारी हज़रात हैं, अल्लाह ने आपको काफ़ी खूब इज़्ज़त से नवाजा है। क्या इन असातिज़ा के वो लम्हात, वो यादें याद आती हैं जो आप किसी को और को नसीहत कर सको?
हम जो पढ़ के गए यहाँ से आज समझो 20 साल हो गए, लेकिन जो तरबियत हमने यहाँ से सीखी वो हमने कहीं से नहीं सीखी। आज भी अल्लाह का शुक्र है कि मैं काफ़ी मुल्क ट्रेवल किया, काफ़ी बिजनेस किया, अल्लाह का लाख शुक्र है। लेकिन मैंने जो तरबियत जो ज़िंदगी की सीखी वो इस स्कूल से, इस उस्तादों से सीखी। इन्होंने जो हमें आज तक जो हमें बैठना उठना, लोगों के साथ मिलना जो सिखाया वो हमें कभी भी हम नहीं भूल सकते, क्योंकि इन उस्तादों ने हमारे साथ बहुत ही उस ज़माने में, उस टाइम पे तो हमें ये बहुत मुश्किल लगता था कि यार ये सख्ती कर रहे हैं, लेकिन बाद में जब हमने देखा बहुत फ़ायदा हुआ हमारी ज़िंदगी में। हर चीज़ एक अप टू डेट रही।
माशाअल्लाह। कहते परवेज़ साहब जो आज अपने मादरी इल्मी मदरसा हायर सेकेंडरी एजुकेशन में मौजूद थे, जो अपने ख़यालात का इजहार कर रहे थे। इस पूरे बज़म के, इस पूरे प्रोग्राम के जो रूए रवां हैं, जिन्होंने इस प्रोग्राम को तरतीब दिया और अपने पुराने जो एक्स स्टूडेंट थे, ओल्ड स्टूडेंट को जिनको याद किया और दोबारा उनको इकट्ठे एक प्लेटफार्म पे, एक क्लास पे और उनके जो डेस्क थे वहाँ पर उन्होंने दोबारा उसी लाकर 20 साल बाद बिठाया और एक स्कूल का समा, क्लास का समा लग गया। आइए इनसे जानते हैं कि आपको कैसा महसूस हुआ।
मुझे बेपनाह खुशी हुई कि सब जो है मेरे बुलाने पर आ गए। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने खुश रखे और बहुत बहुत मज़ा आया।
ये हायर सेकेंडरी एजुकेशन के इस वक्त डायरेक्टर अब्दुल बाकी साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। आइए उनसे भी पूछते हैं, उनसे भी जानते हैं कि आज जो स्टूडेंट जो यहाँ से अपनी तालीम मैट्रिक कर चुके हैं या तालीम मुकम्मल कर चुके हैं, यहाँ से गए हैं और उनके ख़यालात आए थे कैसे, उनके ख़यालात भी आपने सुने। और यहाँ पर आए देखते हैं कि ये कैसे डायरेक्टर साहब फ़ील करते हैं कि इनको कैसे महसूस होता है कि जो आज इतने अरसे बाद, यानी कि 20 साल बाद, कोई 15 साल बाद, कोई 25 साल बाद दोबारा इस मदरसे में आए हैं और कैसा महसूस करते हैं, उनके लिए क्या कलमात कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरी मिसाल तो ऐसी है, मेरी और परवेज़ साहब की और मेरे जितने डायरेक्टर्स हैं और दूसरे लोग जो बईख्वाह हैं इसके, कि जैसे माली होता है और वो ज़मीन में बीज डाल देता है और जब दरख्त निकलता है तो उनको देख के वो खुश होता है, और जब फल और फूल लग जाते हैं तो जैसे माली को उसकी खुशी उसके खून को बढ़ा देती है, ऐसे इन बच्चों को देख के आज हमारा भी खून अल्लाह ताला ने बढ़ा दिया है और उनको देख के बहुत खुशी है।
जब किसी बच्चे को कामयाब देखते हैं कि हम हमारे यहाँ से पढ़ कर गया, इस मदरसे की खिदमत है, इस मदरसे ने उसके साथ बहुत अच्छा किया और उसको आज ज़िंदगी में कामयाबी मिली है, तो उम्मीद है कि वो आगे भी अपनी नस्लों को इस कामयाबी को बढ़ाएगा। तो हमें बड़ी खुशी होती है और बहुत ज़्यादा अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं।
से यहाँ से मैट्रिक करके गए हैं, वो मुख्तलिफ यानी फील्ड्स पर हैं, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, कोई दीगर फील्डों में, तो उसको उनको आप क्या नसीहत करेंगे कि वो अपनी फील्ड में किस तरह लेकर चलें?
हमेशा मैं ख़ुद अपने आप को नसीहत करता हूँ। नसीहत तो अपने आप को होती है, दूसरों को नहीं होती। मैं अपने आप को हमेशा नसीहत ये करता हूँ कि जिस रास्ते से तुम आए हो उस रास्ते को साफ़ करो दूसरों के गुज़रने के लिए। जहाँ से तुम पढ़ के आज इस मुकाम पर पहुँचे हो उन रास्तों को रोशन करो ताकि तुम्हारे बाद आने वाली कौम उम्मत मुस्लिमा जो है उसी रास्ते से उनको फैज़ मिल सके। आप देखो, ये एक कुआं है और उसमें पानी है, आप पानी पी के चले जाते हो और उस पानी के उसके बाद उस कुएं की आप पलट के पूछते नहीं हो तो वो उसकी मडेर गिर जाएगी, पानी सूख जाएगा, ख़राब होना हो जाएगा। लेकिन अगर आप उसको वापस पलट के आते हो और उसकी देखभाल करते हो या उसको उसकी मुंडेर सही करते हो और चीज़ें सही करते हो और जो दुनिया में तब्दीली आ रही है उसके मुताबिक वहाँ कोई मटका बना देते हो, ग्लास रख देते हो, तो वो और आने वाले लोगों के लिए ज़्यादा बेनिफिट हो जाता है। तो मैं यही सबसे कहूँगा कि जो लोग यहाँ से गए हैं और आज अल्हम्दुलिल्लाह सक्सेस है, तो वो फिर औरों को भी इस दरसगाह से रोशनास कराएं और इसको दरसगाह को भी अपनी जो भी उनकी फीडबैक है वो ज़रूर दें ताकि हम भी अपनी इस्लाह कर सकें। क्योंकि बेहतरी का जो रूम है वो हर जगह और हर वक्त मौजूद होता है।
इदारे हाज़ा MTI higher secondary school के प्रिंसिपल परवेज़ अख्तर साहब इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं कि आज जो ओल्ड स्टूडेंट्स एक बैठक जो छोटी सी एक पार्टी रखी थी, उसमें स्टूडेंट आए, उन्होंने अपने ख़यालात का इजहार भी किया। इस हवाले से आइए परवेज़ अख्तर साहब के ख़यालात जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर।
वालेकुम सलाम। <clears throat> ये प्रोग्राम जो है जो हमारे मदरसे में पहली दफ़ा हुआ है। वैसे इससे पहले वालिदैन जो है ना, यौम वालिदैन हम मनाते रहे हैं, उसमें अच्छी खासी जो है ना हमें मदरसे में बेहतरी जो है ना वो हुई और बहुत सारी चीज़ें पता चली। इसी तरीके से हमारी ये ख्वाहिश थी कि ओल्ड स्टूडेंट जो है ना उनकी भी हम जो है ना एक मीटिंग करें। अल्लाह के फ़ज़ल से कुछ हमारे पुराने उस्ताद मिल गए और आप जैसे तालिब इल्म हैं और राब्ते में थे, तो चूँकि ये आफ्टर एफिलिएशन के इदारे के 1992 के बाद से अब तक जितने गए मैट्रिक और इंटर करके वो तलबा का जो है ना उनको जमा किया और उनसे जो है ना बातें की हैं। हमने बताया उनको कि हम इस फोरम से को कैसे मुनज़्ज़म तरीके से काम कर सकते हैं और क्या मकासद हैं वो हासिल कर सकते हैं। दूसरे इदारे बड़े बड़े उन्होंने काम लिए हैं, किए हैं। मैंने बच्चों को ये बताया था कि नाइफ जैसा इदारा जब कायम हो सकता है जो बच्चों को मुफ्त इलाज मुआलजा की सहूलत, वो तलबा मिलकर उन्होंने चंदा इकट्ठा किया और दिया उन्होंने। इस तरीके से बहुत से इदारे हैं, कहीं किसी ने ऑडिटोरियम बना देते हैं, कोई तलबा जो है ना वो इसमें टीचिंग में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ में वालिदैन के साथ आते हैं और वो बच्चे उनकी हमारी जैसे तरबियत में भी हिस्सा ले सकते हैं। तो मैंने यही तरगीब दी कि इससे हम बहुत से मकासद हासिल कर सकते हैं, इंशाअल्लाह करेंगे।
जैसे सर, मोआच गोठ के जो वालिदैन हैं उनके लिए आप क्या पैगाम देंगे कि उनके लिए आप क्या पैगाम देंगे?
नहीं, माजगोट तो सबसे करीब तरीन जो है ना हमारा माजगोट में चूँकि इंस्टीट्यूट है, तो यहाँ के वालिदैन को चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को दाखिल करें, क्योंकि आज नहीं 10 साल से सिर्फ एक ही फ़ीस पे ये इदारा 300 रुपये पे, कोई नहीं है यहाँ पे, बड़ा 1000 ले रहे, कोई 1200 ले रहे और फीस बढ़ाते जाते हैं। हमारे यहाँ कोई परेशानी नहीं है, दीगर कोई चार्जेस नहीं है। वो भी इसलिए फीस ले रहे हैं कि वालिदैन ज़िम्मेदार बने, वरना वो अहमियत नहीं देता फ्री की चीज़ को। इसलिए लागू किया गया, अरसा 12 साल से ये फ़ीस नाफिज किया गया, वरना हम फ्री तालीम देते रहे, समझ रहे? तो ये इसीलिए कि वो वालिदैन खुद बच्चों को भेजें यहाँ तालीम के लिए, अच्छी तालीम हो रही है इंशाअल्लाह।
जी, आपने सुना कि यहाँ इदारा हाज़ा के डायरेक्टर और प्रिंसिपल के ख़यालात के वो किस तरह के यहाँ ख़यालात रखते थे और किस तरह माजगोट वालों के लिए एक ऑफ़र भी की और एक नसीहत भी की और यहाँ जो आज स्टूडेंट आए उनके ख़यालात भी बताए और उनको मोटिवेट भी किया और उनको नसीहतें भी की। कैमरामैन समीउल्लाह के साथ मोहम्मद इब्राहिम ज़िया, टुडे पाकिस्तान, कराची।